Hi guys, welcome to a brand new session of current affairs. आज की तारीख है 28 December 2021। हमारे दो चैनल्स हैं, पिनेकल और Frontier IAS, और अगर अभी तक आपने इन चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं, S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। इन दोनों को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और ये सेशन दोनों चैनल्स पर सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स Frontier IAS और S S C G L Pinnacle online को join जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा किसने की है, तो इसका सही जवाब था हरभजन सिंह। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि आंचल ठाकुर किस खेल से संबंधित है, तो इसका सही जवाब था स्कीइंग। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन देखो आज के सेशन के लिए। सुशासन सूचकांक डबल जी आई 2021 में समग्र रैंकिंग में कौन सा राज्य शीर्ष पर है, तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी गुजरात। तो गुजरात गुड गवर्नेंस इंडेक्स में समग्र रैंकिंग में सबसे ऊपर है। इसके बाद महाराष्ट्र और गोवा का स्थान है। उत्तर प्रदेश ने संकेतकों में 8.9% की वृद्धिशील वृद्धि दर्ज की गई है। सूचकांक के अनुसार 2021 में कम से कम 20 राज्यों ने अपने समग्र सुशासन सूचकांक स्कोर में सुधार किया है। केंद्र शासित प्रदेशों की समग्र रैंकिंग में दिल्ली शीर्ष पर है। डबल जी आई 2021 को प्रशासन सुधार और लोक शिकायत विभाग द्वारा विज्ञान भवन में सुशासन दिवस पर तैयार किया गया है। बात करें यहाँ पर गुजरात की, तो इसकी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में आता है रानी की वाव, Champaner Pavagadh archaeological park. National parks में आता है Gir national park, black buck national park और मेराइन नेशनल पार्क। गुजरात की कैपिटल है गांधीनगर, लार्जेस्ट सिटी है अहमदाबाद, गवर्नर है Acharya Devvrat, chief minister Bhupendra Patel. Next question देखो, अटल इनोवेशन मिशन एम नीति आयोग ने कितनी अनुसूचित भाषाओं में vernacular innovation programme VIP launch किया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी 22। डिटेल्स यहाँ देख लो। तो हाल ही में अटल इनोवेशन मिशन एम नीति आयोग ने अपनी तरह का पहला vernacular innovation programme VIP launch किया है, जो देश में नवान्वेषकों that is innovators और उद्यमियों यानी एंटरप्रेन्योर्स को भारत सरकार की 22 अनुसूचित भाषाओं में नवाचार इकोसिस्टम तक पहुंच में सक्षम बनाएगा। वीआईपी नवाचार और उद्यमिता के क्षेत्र में भाषा की बाधा को दूर करने की एक पहल है। यह रचनात्मक अभिव्यक्तियों और लेन देन की भाषाओं को व्यवस्थित रूप से अलग कर देगा। प्रत्येक टास्क फोर्स में स्थानीय भाषा के शिक्षक, विषय विशेषज्ञ, तकनीकी लेखक और क्षेत्रीय अटल इंक्यूबेशन सेंटर के नेतृत्व शामिल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अंतर्राष्ट्रीय महामारी तैयारी दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी 27 दिसंबर। तो 27 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय महामारी तैयारी दिवस मनाया जाता है। इस दिवस को मनाने के लिए हाल ही में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने प्रस्ताव को मंजूरी दी थी। यह दिवस का उद्देश्य सूचनाओं के आदान प्रदान को सुविधाजनक बनाना, वैज्ञानिक ज्ञान का प्रसार और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सर्वोत्तम प्रथाओं का आदान प्रदान सुनिश्चित करना है। इससे भविष्य में कोविड 19 जैसी परिस्थितियों को रोकने में मदद मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किस राज्य में ब्रह्मोस मिसाइल इकाई और डीआरडीओ प्रयोगशाला की आधारशिला रखी है? तो इसका सही जवाब है option number A Uttar Pradesh. Details यहाँ देख लो। तो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने लखनऊ में रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ द्वारा स्थापित किए जाने वाले एक रक्षा प्रौद्योगिकी और परीक्षण केंद्र और एक ब्रह्मोस निर्माण केंद्र की आधारशिला रखी है। ब्रह्मोस एरोस्पेस द्वारा घोषित ब्रह्मोस विनिर्माण केंद्र लखनऊ में एक आधुनिक अत्याधुनिक सुविधा है। यह 200 एकड़ से अधिक को कवर करेगा और नए ब्रह्मोस एनजी दैट इज अगली पीढ़ी संस्करण का उत्पादन करेगा, जो ब्रह्मोस हथियार प्रणाली की वंशावली को आगे बढ़ाता है। यह नया केंद्र अगले दो से तीन वर्षों में तैयार हो जाएगा और प्रति वर्ष 80 से 100 ब्रह्मोस एनजी मिसाइलों की दर से उत्पादन शुरू करेगा। बात करें यहाँ पर उत्तर प्रदेश की, तो इसकी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में आता है ताजमहल, फेमस डैम्स और रिवर्स में आता है Rihand dam, Rihand. National park में आता है Dudhwa national park, tiger reserves में आता है अमनगढ़ टाइगर रिजर्व और पीलीभीत टाइगर रिजर्व। उत्तर प्रदेश की कैपिटल है लखनऊ, गवर्नर है आनंदीबेन पटेल, चीफ मिनिस्टर है योगी आदित्यनाथ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, श्यामा प्रसाद मुखर्जी रू अर्बन मिशन के कार्यान्वयन में कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर रहा? तो इसका सही जवाब है option number D Telangana. Details यहाँ देख लो। तो तेलंगाना श्यामा प्रसाद मुखर्जी रू अर्बन मिशन के कार्यान्वयन में पहले स्थान पर था, जिसे चार साल पहले स्थानीय आर्थिक विकास को प्रोत्साहित करने के लिए शुरू किया गया था। संगारेड्डी और कामारेड्डी जिले देश भर के उन 300 समूहों में पहले दो पदों पर रहे जहां कार्यक्रम लागू किया जा रहा था। तमिलनाडु और गुजरात ने क्रमशः दूसरा और तीसरा स्थान हासिल किया। तेलंगाना में सत्रह समूहों, बारह गैर आदिवासी और पांच आदिवासी में कार्यक्रम को 1885.12 करोड़ रुपए की अनुमानित लागत से लागू किया जा रहा था। बात करें यहाँ पर तेलंगाना की, तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है Nagarjuna Sagar dam Krishna, Srisailam dam Krishna, Nizam Sagar dam Manjira, Shri Rama Sagar Godavari. Wild life sanctuaries में आता है Pocharam wild life sanctuary, Kinnerasani wild life sanctuary, Manjira sanctuary, Pakhal wild life sanctuary और Eturunagaram wild life sanctuary. Telangana की कैपिटल है हैदराबाद, गवर्नर है तमिलिसाई सौंदरराजन, सीएम है के चंद्रशेखर राव।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में रेणुका जी बांध परियोजना की आधारशिला रखी है? तो इसका सही जवाब है option number B Himachal Pradesh. Details देख लो। तो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने 27 दिसंबर 2021 को हिमाचल प्रदेश के मंडी का दौरा किया। उन्होंने 11,000 करोड़ रुपए से अधिक की जल विद्युत परियोजना का उद्घाटन और आधारशिला रखी। प्रधानमंत्री ने रेणुका जी बांध परियोजना की आधारशिला भी रखी है। अन्य परियोजनाओं में शामिल है लुहरी चरण एक जल विद्युत परियोजना 210 मेगावाट और 1800 करोड़ रुपए की लागत लगी है। धौलासिद्ध जल विद्युत परियोजना यह हमीरपुर जिले की पहली जल विद्युत परियोजना होगी। 66 मेगावाट परियोजना 680 करोड़ रुपए और सावरा कुडू जल विद्युत परियोजना 111 मेगावाट परियोजना और 2080 करोड़ रुपए की लागत लगी है। बात करें यहाँ पर हिमाचल प्रदेश की तो इसके नेशनल पार्क्स में आता है Pin Valley national park, Indrakila national park और खीरगंगा नेशनल पार्क। हिमाचल प्रदेश के गवर्नर है राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर, सीएम है जयराम ठाकुर। यहाँ पर एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन की बात करें तो हिमाचल प्रदेश ने तमिलनाडु को हराकर अपनी पहली विजय हजारे ट्रॉफी जीती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस भारतीय खिलाड़ी ने junior US open squash tournament जीता है? तो इसका सही जवाब है option number B Anahat Singh. तो भारत के अनाहत सिंह ने फिलाडेल्फिया में लड़कियों की अंडर 15 वर्ग में junior US open squash tournament जीता। उन्होंने फाइनल में मिस्र की जायदा मारेई को हराया। उन्होंने सेमीफाइनल में जूनियर नेशनल चैंपियन यूएस की डिक्सन हिल को हराया। अनाहत सिंह ने आठ साल की उम्र में स्क्वॉश खेलना शुरू कर दिया था। वह वर्तमान में लड़कियों की अंडर थर्टीन वर्ग में यूरोप, एशिया और भारत में नंबर एक पर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सैफ अंडर 19 महिला चैंपियनशिप किस देश की महिला टीम ने जीती है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए बांग्लादेश। तो बांग्लादेश की महिला टीम ने फाइनल में भारत को हराकर सैफ अंडर 19 महिला चैंपियनशिप जीत ली है। बांग्लादेश की शाहिदा अख्तर रीपा ने टूर्नामेंट में सर्वाधिक गोल किए। उन्हें सबसे मूल्यवान खिलाड़ी that is most valuable player का पुरस्कार मिला। 2021 सैफ अंडर 19 महिला चैंपियनशिप सैफ अंडर 19 महिला चैंपियनशिप का दूसरा संस्करण था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, आर्क बिशप डेस्मंड टूटू का हाल ही में निधन हो गया। उन्होंने किस वर्ष नोबेल शांति पुरस्कार जीता था? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी 1984। तो नोबेल शांति पुरस्कार विजेता आर्क बिशप डेस्मंड टूटू का 90 वर्ष की आयु में निधन हो गया। उन्होंने दक्षिण अफ्रीका में रंग भेद को समाप्त करने में मदद की।
रंगभेद विरोधी प्रतीक नेल्सन मंडेला के समकालीन वह 1948 से 1991 तक दक्षिण अफ्रीका में श्वेत बहुमत के खिलाफ श्वेत अल्पसंख्यक सरकार द्वारा लागू नस्ली अलगाव और भेदभाव की नीति को समाप्त करने के लिए आंदोलन के पीछे प्रेरक शक्तियों में से एक थे। लास्ट क्वेश्चन देखो आज के सेशन के लिए। सिडबी ने एमएसएमई पारिस्थितिकी तंत्र को विकसित करने के लिए किस राज्य के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, पश्चिम बंगाल। तो सिडबी ने राज्य में एमएसएमई पारिस्थितिकी तंत्र विकसित करने के लिए पश्चिम बंगाल सरकार के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। समझौता ज्ञापन के अनुसार सिडबी की एक परियोजना प्रबंधन इकाई पीएमयू राज्य सरकार के साथ काम करेगी। पीएमयू एमएसएमई पारिस्थितिकी तंत्र के विकास को सुविधाजनक बनाने के उद्देश्य से सिडबी के ध्यान केंद्रित करने के लिए आवश्यक हस्तक्षेप करने में पश्चिम बंगाल सरकार का समर्थन करेगा। सिडबी राज्य के एमएसएमई विभाग के साथ एक विशेषज्ञ एजेंसी रखेगा। बात करें यहाँ पर वेस्ट बंगाल की, तो इसकी यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में आता है Sundarban wild life sanctuary. West Bengal की कैपिटल है कोलकाता, गवर्नर है जगदीप धनखड़, चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विक समरी की। तो गुड गवर्नेंस इंडेक्स 2021 में कॉम्पोजिट रैंकिंग में टॉप किया है गुजरात ने। एम नीति आयोग ने वर्नाकुलर इनोवेशन प्रोग्राम वीआईपी 22 लैंग्वेजेस में लॉन्च किया। International day of epidemic preparedness December 27 को मनाया जाता है। डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने ब्रह्मोस मिसाइल यूनिट और डीआरडीओ लैब की आधारशिला उत्तर प्रदेश में रखी है। श्यामा प्रसाद मुखर्जी रू अर्बन मिशन में टॉप किया है तेलंगाना ने। रेणुका जी डैम प्रोजेक्ट की आधारशिला हिमाचल प्रदेश में रखी गई है। Junior US open squash tournament Anahat Singh ने जीता है। सैफ अंडर 19 वुमेन्स चैंपियनशिप जीती है बांग्लादेश ने। डेस्मंड टूटू का हाल ही में निधन हो गया। उन्होंने 1984 में नोबेल पीस प्राइज जीता था। और एमएसएमई इकोसिस्टम के लिए सिडबी ने वेस्ट बंगाल के साथ एमओयू साइन किया है। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे के। आपका पहला क्वेश्चन है, सुशासन सूचकांक 2021 में समग्र रैंकिंग में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, श्यामा प्रसाद मुखर्जी रू अर्बन मिशन के कार्यान्वयन में कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर रहा? इन दोनों क्वेश्चंस का आंसर आपको नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much.